नमस्कार। COVID-19 कोरोनावाइरस से निपटने के लिए हमारे देश को लगातार अंधविश्वास की गर्त में ढकेलने की साजिश सत्ता के शीर्ष से हो रही है। एक के बाद एक जुमले, टोटके जनता की ओर उछाले जा रहे हैं, फेंके जा रहे हैं और इसके पीछे मूल मंशा ये है कि जो मुद्दे होने चाहिए, जिन पे हमें और आपको चिंतित होना चाहिए, सवाल उठाने चाहिए, सतर्कता बरतनी चाहिए, उन सब से हमारा ध्यान पूरी तरह से पलट जाए। जिस समय हम और आप बात कर रहे हैं उस समय 130 करोड़ की आबादी है भारत की, और क्या आप जानते हैं कि इतनी बड़ी आबादी में इस समय जो हम कोरोना टेस्ट कर रहे हैं उसका रेशियो क्या है, उसका अनुपात क्या है? 10 लाख की आबादी पर महज 20 टेस्ट हो रहे हैं, और वह भी ऐसे समय जब तमाम डॉक्टर्स और नर्स एक के बाद एक इस्तीफा दे रहे हैं, लगातार सरकार से गुहार लगा रहे हैं कि उनके पास ग्लव्स नहीं है, मास्क नहीं है, सुरक्षा के उपकरण नहीं है। ऐसे में हमें किस चीज़ पर चिंता करनी चाहिए, किस चीज़ पे सवाल उठाने चाहिए और हमारा देश क्या कर रहा है? इन्हीं तमाम जलते हुए सुलगते हुए सवालों के साथ आपके साथ हम पेश कर रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर आपका पसंदीदा कार्यक्रम खोज खबर। अंधविश्वास किस तरह से झूठी और भ्रामक फेक न्यूज़ का एक स्रोत बनता है, एक इसका जीता जागता उदाहरण अभी हमारे सामने आया। देश के आयुष मंत्री हैं श्रीपद नायक, जो गोवा से सांसद हैं, MODI सरकार में बहुत अहम माने जाते हैं और संघ से उनके करीबी रिश्ते हैं। उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त बात कही। उन्होंने कहा, उन्होंने दावा किया गोवा में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बाकायदा कि ब्रिटेन के जो राजकुमार हैं, वेल्स के राजकुमार प्रिंस चार्ल्स, वो कोरोना से पीड़ित हो गए थे और उनका जो उपचार हुआ है उसमें आयुर्वेद का और होम्योपैथी दवाइयों का बहुत बड़ा योगदान है। यहाँ वो आयुर्वेद के बारे में बहुत बातें करते हैं और इस तरह से वो बताते हैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हमें अपनी जो पद्धतियाँ हैं, ध्यान दीजिए, अपनी घरेलू पद्धतियाँ, उन पर बहुत ध्यान देना चाहिए और उनको बहुत गौरवान्वित महसूस कराने की वह कोशिश करते हैं। आप देखिए इसके बाद होता क्या है। भारत की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इतनी ज़्यादा भद शायद ही कभी पिटी हो। तुरंत ही प्रिंस चार्ल्स के यहाँ से, उनके दफ्तर से इसका खंडन आता है, बड़ा कड़े शब्दों में खंडन आता है। मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ वहाँ वो क्या कहते हैं। वेल्स के राजकुमार ने यूके में एनएचएस राष्ट्रीय स्वास्थ्य सेवा की मेडिकल सलाह मानी, इसके अलावा उन्होंने कुछ नहीं किया। सवाल यह है कि जिस समय पूरी दुनिया कोरोना महामारी से लड़ने भिड़ने, वैज्ञानिक खोज, दवाइयां निकालने में लगी हुई है, वहां पर इस देश के एक मंत्री, जो बहुत अहम मंत्री हैं, वह इस तरह का झूठा दावा पेश करते हैं और इस बारे में कभी शर्मिंदा नहीं होते। आज हमारी कुछ गंभीर चिंता जो हम आपके साथ साझा करने जा रहे हैं वह है PM-केयर्स फंड के बारे में। इस फंड को लेके बहुत गंभीर सवाल उठ चुके हैं। कई वरिष्ठ नेता, कई इतिहासकार, कई पब्लिक एक्टिविस्ट, सारे लोग अलग-अलग ढंग से इस सवालों को उठा रहे हैं। इन्हें तरतीब से हम आपके साथ शेयर करेंगे। इस बारे में सबसे पहले जो विश्वसनीय जानकारी है वह हमारे पास पहुंची पत्रकार रह चुके और आरटीआई एक्टिविस्ट साकेत गोखले के जरिए। उन्होंने जोड़कर बताया कि अभी तक इस फंड में 7,800 करोड़ रुपए जमा हो चुके हैं। इसके साथ ही कुछ सवाल हैं जो बहुत अहम हैं, जिनको हमें और आपको सोचना बहुत ज़रूरी है, जिसके बारे में इतिहासकार रामचंद्र गुहा से लेकर गोखले हैं, शशि थरूर जो कांग्रेस के सांसद हैं, वे और तमाम और लोग सवाल उठा रहे हैं कि एक अलग फंड बनाने की ज़रूरत क्या पड़ी। क्या आप जानते हैं कि पहले से तमाम आपदाओं से निकट निपटने के लिए हमारे पास प्रधानमंत्री राहत कोष है। प्रधानमंत्री राहत कोष जो किसी भी तरह का संकट जब आता है देश के ऊपर, वहां से अपील जाती है लोगों के पास और फंड इकट्ठा होता है और उसके बाद एक मैकेनिज्म है उसका कि किस तरह से वो वितरित होता है। उसकी जो पूरी की पूरी प्रक्रिया है वो बहुत पारदर्शी है। आप देखेंगे अभी भी स्क्रीन पे कि हमें पता है कि कितना फंड उसमें जमा हुआ, किसने कितना पैसा दिया, किसको कितनी राहत मिली, किस राज्य ने कितना पैसा इस मद के तहत लिया। यह है प्रधानमंत्री राहत कोष। इसके पास पैसा था। इस समय जब हम बात कर रहे हैं 3,800 करोड़ रुपए, जब ये PM-केयर्स फंड अलग से जारी हुआ उस समय इस मद में पैसा इतना था प्रधानमंत्री राहत कोष में। हमारा सवाल है कि जब इतना पैसा प्रधानमंत्री राहत कोष में था, तब जब इतने महीने से देश में यह आपदा है, हमारे पास वेंटिलेटर नहीं है, मास्क नहीं है, डॉक्टरों के पास सुविधाएं नहीं हैं, सुरक्षा कर्मियों और सफाई कर्मियों के पास सुविधाएं नहीं हैं, तब आखिर क्यों प्रधानमंत्री ने इस मद से पैसा नहीं खर्च किया? PM-केयर्स एक पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है जिसके चेयरमैन हैं प्रधानमंत्री और इसके जो सदस्यों के नाम हमें पता है उनमें गृह मंत्री आते हैं, वित्त मंत्री आती हैं और रक्षा मंत्री आती हैं। बाकी और सदस्यों के बारे में हमें जानकारी नहीं है। इसमें सबसे पहली जो आपत्ति है कि ये पब्लिक ट्रस्ट है, इसलिए इसकी जो पूरी की पूरी कार्रवाई है, पूरी का पूरा जो प्रोसेस है, वह बिल्कुल पारदर्शी नहीं है, वह बिल्कुल बंद है। इसमें कैसे फंड आएगा और कैसे वितरित होगा इसके बारे में अभी तक हमारे पास कोई जानकारी नहीं है। सवाल यह है कि इसमें जितने पैसे आएंगे उन पैसों को कैसे खर्च किया जाएगा, कितना कहाँ दिया जाएगा, इस बारे में कोई जानकारी नहीं है। जब जानकारी नहीं है तब फंड किस तरह से कलेक्ट हो रहे हैं और क्यों कलेक्ट हो रहा है इसके बारे में भी बताने वाला कोई नहीं है। इससे जुड़ा एक और बहुत अहम पहलू है, वह है विदेश या फॉरेन फंडिंग का खेल, जिसके बारे में कई जानकारों की अलग-अलग ढंग से बयान आए हैं, जिनको हम बहुत संक्षेप में आपके सामने रख रहे हैं। जब PM-केयर्स का ऐलान हुआ तो जो प्रेस रिलीज जारी हुई उसमें फंड के बैंक खाते का विवरण में स्विफ्ट कोड को भी जोड़ा गया था। हम यहाँ आपको बताना चाहेंगे स्विफ्ट कोड की तब ज़रूरत पड़ती है जब दूसरे देश से आ, किसी दूसरे देश में भेजना होता है, एक देश से दूसरे देश में फंड भेजना होता है, तब हमें ज़रूरत होती है स्विफ्ट कोड की। और मिंट अखबार में जो खबर छपी उस खबर के अनुसार दो दिन बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI ने विदेश में जो भारतीय राजदूत हैं उनके साथ एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की, वीडियो कॉन्फ्रेंस किया और उसमें इस फंड के बारे में जानकारी दी और यह अपील की कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में इस फंड में पैसा जुटाया जाए, जनरेट किया जाए। इसका मतलब उस तारीख तक इस फंड के ज़रिए विदेशी चंदा इकट्ठा हो रहा था। मतलब बहुत साफ है कि अब उस समय विदेश से पैसा आ रहा था और आज जब हम और आप बात कर रहे हैं वह स्विफ्ट कोड इस वेबसाइट से हट गया है। सवाल है कि यह सरकार किस तरह से चलाई जा रही है। कुछ समय पहले प्रधानमंत्री बाकी राजदूतों से बात करते हैं, स्विफ्ट कोड वेबसाइट पर होता है, बैंक के डिटेल्स होते हैं और उसके बाद जैसे ही इस पे कुछ लाल बत्ती जलती है, लोग आपत्ति करते हैं, यह सारी की सारी चीजें गायब हो जाती हैं। आखिर क्यों? 31 मार्च को केंद्र सरकार एक ऑर्डिनेंस लाती है और उसके जरिए ये जो PM-केयर्स फंड है और इससे पहले जो प्रधानमंत्री राहत आपदा कोष था, दोनों को बराबर कर देती है। इस, इसके तहत IT act में बदलाव होता है और अब इसमें जो आप पैसा देते हैं वह उसे पूरी तरह से इनकम टैक्स से छूट आ, मिल गई है। ये तमाम चीज़ें बहुत ही दिलचस्प हैं। इसके साथ ही एक और बहुत चीज़ जो दिलचस्प है कि इस बारे में पहले ही आयकर विभाग ये जो फंड है इसे आयकर से छूट का प्रमाण पत्र जारी कर चुका होता है, यानी ऑर्डिनेंस आने से पहले ही आयकर जो डिपार्टमेंट है वह बता चुका होता है कि इससे आपको छूट मिल सकेगी। एक अहम खबर जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ वह यह है, जिसे लेकर हमें और आपको दोनों को चिंता होनी बहुत ज़रूरी है। सिर्फ बात मीडिया की ही नहीं है, मीडिया पर लगातार हमले हो रहे हैं, मीडिया में सही खबरें देने वालों लोगों को धमकाया जा रहा है, उनके खिलाफ एफआईआर हो रही है। ऐसा ही ताज़ा मामला आया है वायर के जो फाउंडिंग एडिटर हैं सिद्धार्थ वरदराजन। एफआईआर सिद्धार्थ वरदराजन द्वारा एक लेख जो उन्होंने लिखा था, जो उनकी वेबसाइट ने प्रकाशित किया था, उस पर बनाई गई है। और ये एफआईआर में जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल है वो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, उससे बहुत साफ है कि ये बदले की कार्रवाई, बदले की बू इसमें से आ रही है। इस लेख में सिद्धार्थ वरदराजन ने वही लिखा था जो पब्लिक नॉलेज में है, जिसको लेकर हम और आप बात कर चुके हैं कि जब देश को लॉकडाउन में सरकार ने घोषणा की, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI ने 24 तारीख को घोषणा की देश 21 दिन के लॉकडाउन में जा रहा है, उसके ठीक बाद उसी दिन 25 तारीख को सुबह 4 बजे किस तरह से Yogi Adityanath अयोध्या जाते हैं, वहां पूजा करते हैं, इसी बारे में यह लेख है। इस लेख में जो एक लाइन है जिसको लेकर आपत्ति हुई, जिसके बारे में बाद में वेबसाइट में सुधार लिया गया, उसमें एक लाइन जो Yogi Adityanath के हवाले से कही गई है कि भगवान राम अपने भक्तों को कोरोना से बचा लेंगे। बात यह Yogi Adityanath के क्रेडिट से नहीं होनी चाहिए थी, ये बात कही थी आचार्य परमहंस ने, जो राम मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं। और अगले दिन वेबसाइट ने यह अपनी गलती सुधार ली। लेकिन जो एफआईआर बनाई गई है, फैज़ाबाद में जिस तरह की एफआईआर हुई है, अगर आप उसकी भाषा देखें तो लगता है उसमें सीधे-सीधे आरोप लगाया गया है कि इस लेख के जरिए वैमनस्य फैलाने की कोशिश की गई, इस लेख के जरिए जो आधिकारिक फैसला था, जो ऑफिशियल ऑर्डर था, उसकी अवहेलना की गई, उसका उल्लंघन किया गया। लिहाजा सिद्धार्थ पर यह एफआईआर की गई है। इस एफआईआर के खिलाफ जो एक बहुत अहम बयान आया है, वह बयान जारी किया है न्यूज़ क्लिक के संपादक प्रबीर पुरकायस्थ ने, वरिष्ठ पत्रकार प्रोंजय गुहा ठाकुरता ने, द सिटीज़न की सीमा मुस्तफ़ा ने, इंडियन कल्चरल फोरम की गीता हरिहरन ने और परी के संपादक और वरिष्ठ पत्रकार पी साईनाथ और उनके साथ तमाम और लोगों ने। इस बयान में साफ-साफ कहा गया है कि जिस तरह से सिद्धार्थ वरदराजन को एक लेख के जरिए निशाना बनाया गया है, वे शर्मनाक है और वे मीडिया के लिए खतरे की घंटी है।